अस्सलाम वालेकुम दोस्तों and welcome to my channel. तो गाइज़ आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Mango stuffed kulfi बनाने की रेसिपी। गाइज़ ये जो कुल्फ़ी है इसका टेस्ट एकदम अमेजिंग होता है और ये जो कुल्फ़ी है ये वैसे तो पहले से ही फेमस थी, लेकिन रिसेंटली Sachin tendulkar ने ये जो Mango kulfi है इसका रेसिपी वीडियो बनाकर अपने सोशल हैंडल्स पे शेयर किया था। जब से ये जो कुल्फ़ी है ये बहुत ही ज़्यादा फेमस हो गई है। गाइस वैसे भी Mango का सीज़न अब जाने वाला है तो एक लास्ट हटके Mango की रेसिपी तो ज़रूर बनती है। वैसे तो ये कुल्फ़ी बनाना काफ़ी आसान है गाइस, लेकिन आम में से गुठली निकालना थोड़ा सा ट्रिकी है। तो फिर चलिए देख लेते हैं इसे कैसे करना है। तो गाइस यहाँ पर मैंने 8 हापूस आम लिए हुए हैं। ये जो Mango kulfi है ये हापूस आम की ज़्यादा टेस्टी बनती है। वैसे आप लोग कोई नॉर्मल आम भी ले सकते हैं इसकी जगह पर। तो अब सबसे पहले ये जो आम है इसका सर हम लोग इस तरह से कट कर लेंगे और ये जो सर है इसको हम लोगों को फेंकना नहीं है, इसको हम लोगों को संभाल के रखना है क्योंकि एंड में इसको हम लोगों को यूज़ करना है। अब इस तरह से एक पतली सी छुरी आपको इस्तेमाल करनी है और आम की जो गुठली है उसके इर्द गिर्द इस तरह से छुरी से आपको खड्डा करना है। देखिए इस तरह से आपको छुरी जो है वो चमड़ी से पैरेलल घुसानी है, चमड़ी फटनी नहीं चाहिए आम की, ये आपको ध्यान रखना है। आम की चमड़ी से पैरेलल आपको ये जो छुरी है इसको घुसाना है गुठली के इर्द गिर्द और इस तरह से आपको गुठली को आम से अलग करना है। इसमें आपको ज़्यादा फोर्स नहीं लगाना है, बहुत ही आराम से और प्यार से आपको करना है। और जैसे आप लोग अच्छा खासा खड्डा बना लेंगे गुठली के इर्द गिर्द, तो उसके बाद आपको उंगली की हेल्प से इस तरह से जो गुठली है उसको आम से अलग करना है, क्योंकि जो निचला हिस्सा है गुठली का वो छुरी से आप अलग नहीं कर पाएंगे, उसको आपको उंगली से ही आम से अलग करना होगा। तो बहुत ही आहिस्ता से इस तरह से आप गुठली को आम से अलग करें और फिर हल्के से इस गुठली को आम से बाहर खींच के निकाल लें। तो देखिए इस तरह से हम लोगों ने गुठली को बाहर खींच लिया है। और अब ये जो गुठली है इस पर काफ़ी सारा आम लगा हुआ है, तो इस तरह से हम लोग ये गुठली पे का जो आम है उसको निचोड़ लेंगे और इसको भी हम लोग ये जो आम है इसमें ऐड कर देंगे। और अब ये जो आम है इसको हम लोगों को खड़ा रखना है, इसको लेटाना नहीं है। तो इस तरह से आपको इसको खड़ा कर देना है कोई भी जगह पर। तो एक और आम मैं आपको यहाँ पर कट करके दिखा रही हूँ। इस तरह से हमने इसका सर कट कर लिया है सबसे पहले, और ये जो पार्ट है इसको हम लोगों को संभाल के रखना है। अब गुठली को हम लोग इस तरह से छुरी से आम से अलग करेंगे, बहुत ही आहिस्ता से करना है। एक बात का ध्यान रखें, जो छुरी है वो चमड़े से पैरेलल होनी चाहिए और गुठली से भी पैरेलल होनी चाहिए। अगर आप उसको टेढ़ा वाकड़ा डालेंगे ना आम के अंदर तो आम का जो चमड़ा है ना वो फट जाएगा और फिर क्या होगा, जब आप इसमें स्टफिंग ऐड करेंगे तो वो लीकेज होगा स्टफिंग का, तो इसका आपको खास ध्यान रखना है। तो देखिए इस तरह से यहाँ पे मैंने खड्डा कर दिया है गुठली के इर्द गिर्द। अब इस तरह से मैं एक उंगली को अंदर डाल रही हूँ। उंगली से हम लोग जो गुठली है उसको आम से अलग करेंगे इस तरह से, और जब पूरी गुठली लूज़ हो जाएगी उसको हम लोग बहुत ही आहिस्ता से खींचकर अलग कर लेंगे। अभी जो गुठली है इसका ऊपर का जो आम है एक्स्ट्रा आम, उसको हम लोग अच्छे से टाइट निचोड़ लेंगे और फिर उसको भी हम लोग आम में वापस ऐड कर देंगे। तो देखिए इस तरह से आम को आप लोगों को खड़ा रखना है, कोई भी बर्तन में या फिर ग्लास के अंदर आप लोग आम को इस तरह से खड़ा रख सकते हैं। तो हमारे आम तैयार हो चुके हैं। अब हम लोग इसकी स्टफिंग तैयार करेंगे। तो गाइस यहाँ पे मैंने 1 लीटर के करीब भैंस का दूध लिया है, फुल क्रीम मिल्क ही आपको इस्तेमाल करना है कुल्फ़ी बनाने के लिए। अब ये दूध को हम लोग बॉईल करेंगे तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे, ताकि ये जो दूध है ये रिड्यूस हो जाए। इसकी जो क्वांटिटी है वो लगभग आधी हो जानी चाहिए। तो 10 से 15 मिनट इसको बॉईल करेंगे और बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे। तो गाइस देखिए दूध अच्छा खासा रिड्यूस हो गया है और जैसे जैसे दूध पक रहा था और साइड में मलाई लगती जाती थी, हम लोग ये जो मलाई है उसको खुरच कर वापस दूध में ऐड करेंगे। उससे क्या होगा कि अच्छा खासा थिक रबड़ी बनना शुरू हो जाती है दूध में। तो इस तरह से मलाई को खुरच खुरच के आपको वापस पैन में ऐड करना है। अब ये जो दूध है ये अच्छा खासा रिड्यूस हो गया गाइस। तो अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी 3/4 यानी 3/4 टू 1 कप, 3/4 से 1 कप के करीब करीब मैं इसमें मिल्क मेड ऐड कर दूंगी। आप लोग घर का बना हुआ कंडेंस्ड मिल्क भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो मिल्क मेड डाल के इसको हम लोग अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे एक बार। और अब यहाँ पे मैंने लिया है काजू और बादाम का पाउडर। जो काजू बादाम है उसको मैंने दरदरा कूट के तैयार कर लिया था। और अब ये जो पाउडर है इसका लगभग 3 से 4 बड़े चम्मच ये पाउडर हम लोग दूध में ऐड करेंगे। इससे एक अच्छा क्रंच आता है। तो इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे हम लोग एक बार। और अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट जो है ब्रेड क्रम्स। ब्रेड क्रम्स से ये जो मिक्सचर है कुल्फ़ी का ये अच्छा खासा दानेदार हो जाता है। जिस तरह से बाज़ार में होता है Mawa kulfi आपने खाई होगी, जिस तरह से वो Mawa kulfi का मिक्सचर होता है वैसा ये तैयार हो जाएगा। तो तकरीबन आधे कप के करीब इसमें मैंने ब्रेड क्रम्स ऐड किए हैं और इसको हम लोग अच्छी तरीके से अब मिक्स करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करना है क्योंकि ब्रेड क्रम्स के लम्स पड़ जाते हैं, तो अच्छी तरीके से आपको इसको लगातार मिक्स करते रहना है थोड़ा टाइम के लिए। अब हम लोग इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी शुगर। शुगर आपको इसको टेस्ट करके ऐड करना है क्योंकि हम लोगों ने ऑलरेडी इसमें मीठा कंडेंस्ड मिल्क ऐड किया है। तो अगर आपको ज़रूरत लगती है तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप लोग इसमें शुगर ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे 2 बड़े चम्मच के करीब इसमें शुगर ऐड की है। अब इसको अच्छी तरीके से एक बार मिक्स करेंगे। गाइस इसमें थोड़ी और रिचनेस लाने के लिए मैं यहाँ पे 2 बड़े चम्मच के करीब मिल्क पाउडर इस्तेमाल कर रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप लोग चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं और इसके जगह पे आप लोग थोड़ा सा मावा भी इसमें ऐड कर सकते हैं, उससे भी अच्छा खासा ये रिच हो जाएगा। तो बस अब इसको हम लोग मिक्स करेंगे और 5 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे हम लोग इसको पकने देंगे ताकि सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। और उसके बाद हम लोग जो फ्लेम है उसको ऑफ कर देंगे और ये जो मिक्सचर है इसको हम लोगों को कम्प्लीटली ठंडा करना है, एकदम ठंडा कर देना है। पूरा ये रूम टेम्परेचर पे आ जाना चाहिए, उतना इसको आपको ठंडा करना है। तो वैसे देखिए हमारा मिक्सचर अच्छा खासा ठंडा हो गया और आप लोग देखेंगे कितना गाढ़ा ये मिक्सचर बनके तैयार हो गया है। जब हम लोगों ने इसको बनाया था ये इतना गाढ़ा नहीं था, लेकिन जैसे जैसे ठंडा होता है ये थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होता जाता है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, जब भी आप इसको बना रहे हो थोड़ा इसको आपको पतला ही रखना है, एकदम गाढ़ा नहीं करना है। अब ये जो मिक्सचर है मैं इस तरह से एक बोल में इसको ऐड करूँ ताकि मुझे इसे आम में भरने में आसानी हो। तो इस तरह के एक बोल में मैंने इसको भर दिया है और अब ये मिक्सचर को हम लोग आम के अंदर ऐड कर देंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके आम में इसको हम लोगों को ऐड करना है। तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे किस तरह से मैंने ग्लास में आम को खड़ा किया है ताकि इसको हैंडल करने में मुझे आसानी हो। और कुछ आम को मैंने इस तरह से एक बड़े से बोल में खड़ा कर दिया है। तो देखिए सारे आमों में मैंने जो मिक्सचर है इसको भर लिया है। और अब जो हम लोगों ने इसका ढक्कन यानी इसका जो सर है वो संभाल के रखा था वो हम लोग वापस से आम के ऊपर रख देंगे इस तरह से।
वैसे तो कौन सा सर किस आम का है ये गेस करना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन फिर भी अंदाजे से मैं जो सर इस पर मैच कर रहा है वो रख दे रही हूँ। तो देखिए अब सारे आम पे इस तरह से हम लोग कवर लगा देंगे। एक बार कुल्फ़ी का स्टफिंग ऐड करने के बाद आपको आम को बाहर से अच्छी तरीके से साफ़ कर लेना है। अब ये जो आम है इसको हम लोगों को फ्रीज़र में डाल देना है। तो इसी तरह से हम लोग इसको उठाकर फ्रीज़र में रख देंगे। तो मिनिमम 5 से 6 घंटे या फिर पूरी रात आपको इसको फ्रीज़र में रखना ताकि अच्छी तरीके से जम जाए। तो गाइस देखिए हमारी जो Mango kulfi है जम के तैयार हो गई है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं किस तरह से ठंडा ठंडा धुआं उड़ रहा है ग्लास में से। अच्छी खासी ये कुल्फ़ी जम चुकी है। अब ये जो आम है इसको हम लोग ग्लास में से इस तरह से निकाल लेंगे। थोड़ा सा मुश्किल होगा, लेकिन जैसे आप इसको थोड़ा ट्विस्ट करेंगे ये आम आसानी से निकल जाएगा। अब ये जो आम है इसको हम लोगों को पील करना है। तो इसको पील करने में बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होती है। अगर आपके पास ग्लव्स वगैरह है तो वो पहनकर आप इसको पील करें, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ठंडा होता है, इसको पकड़ना बहुत मुश्किल होता है। तो इसको अच्छा खासा आपको पील करना है, मोटा मोटा पील करना है, क्योंकि इसका चमड़ा मोटा होता है आम का। तो मोटा मोटा लेयर आपको निकालना है पील करके। तो देखिए दोनों आम को मैंने अच्छी तरीके से पील कर लिया है। अब इस तरह से हम लोग आम का जो सर है सबसे पहले उसको काटेंगे और अब इसका सर हम लोग डिस्कार्ड कर देंगे, इसके अब हमको कोई ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे आप लोग देखें कितनी अच्छी तरीके से ये जम गया है। इसकी स्टफिंग देखिए कितनी अच्छी तरीके से जम गई है अंदर की तरफ। अब इस तरह से हम लोग इसको गोल गोल पीसेस में कट करेंगे। आप लोग चाहे तो इसको कोई भी शेप में आप लोग कट कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से गोल पीस में कट करेंगे तो इसको सर्व करना आसान होगा। तो इस तरह से इक्वल साइज़ के गोल गोल पीसेस में मैं कट कर रही हूँ। इससे क्या होता है, ये दिखने में भी काफ़ी प्रेजेंटेबल लगता है। तो देखिए इसको मैंने कट कर लिया। इसका जो एंड का पार्ट है जो सिर्फ आम होता है उसको भी आप लोग खा सकते हैं। अब दूसरा आम भी हम लोग इसी तरह से कट कर लेंगे। इसका सर हम लोग इस तरह से कट कर लेंगे पहले, उसके बाद इक्वल साइजेस में इसके पीसेस को हम लोग कट करेंगे। गाइस ये जो आम है इसका जो एंड का पार्ट होता है वो खाली आम होता है, उसमें कोई स्टफिंग नहीं होती है। उसको भी आप लोग छोटे छोटे पीसेस में कट करके, जिस तरह से आम के क्यूब्स होते हैं वैसे पीसेस में कट करके कुल्फ़ी के ऊपर डालकर सर्व कर सकते हैं, उसको वेस्ट नहीं करना है। तो गाइस देखिए हमारी Mango kulfi किस तरह से बनके तैयार हो गई है। अब इसको मैं एक सर्विंग डिश में निकाल लूँगी। अभी जो कुल्फ़ी है गाइस उसको मैं जो हमारे पास ड्राई फ्रूट्स का पाउडर है उससे इस तरह से गार्निश कर दूंगी। ये दिखने में इससे ज़्यादा टेम्पटिंग लगेगा। तो बस अब जो हमारी Mango kulfi है वो खाने के लिए एकदम तैयार है। तो लीजिए दोस्तों हमारी Mango kulfi बन के एकदम रेडी हो गई है। हो सकता है इसको कट करते करते या आम जो है पील करते करते कट करते करते थोड़ा पिघल जाए। तो अब क्या करें, कट करने के बाद फिर से इसको थोड़े टाइम के लिए फ्रीज़र में रख दें, जो अच्छी जम जाएगी तो उसके बाद इसको सर्व करें। क्योंकि गाइस ये जो कुल्फ़ी है जब ये अच्छी जमी होगी तभी इसे खाने में आपको मज़ा आएगा। तो गाइस कैसी लगी आपको ये Mango kulfi की रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये जो रेसिपी है गाइस इसको ज़रूर ट्राई करिएगा आम के सीज़न के ख़त्म होने से पहले। और अगर आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching guys, good bye.